एसबीआई की fixed deposit the wealth killer. आप कहोगे कि इंडिया की वन ऑफ द सबसे पॉपुलर स्कीम, और विप्लव कह रहा है कि ये जो है ये स्कीम वेल्थ किलर है। बहुत जिम्मेदारी से बोल रहा हूं, अंत तक वीडियो को देखिएगा। बीच में हो सकता है लगे कि इंटरेस्टिंग नहीं है, लेकिन आपके पास आपकी स्ट्रैटेजी क्या है, आपकी सीक्रेट स्ट्रैटेजी क्या है वेल्थ बनाने की। आप बताओ आप अपनी वेल्थ कहां से बनाओगे अगर आपके पास में पेरेंट्स नहीं हैं जो कि आपको पूरी पूरा महल गिफ्ट कर सकें, तो वेल्थ कहां से आने वाली है? वेल्थ आएगी सिर्फ और सिर्फ आपकी सेविंग्स को कायदे से इन्वेस्ट करके, और कितने समय में, इसको जितने समय आपका करियर है। आपका करियर अगर 10 साल है, 20 साल है, 30 साल है, उतना ही समय में। अब यहां पे आप कर कहते हो, यहां पे आप क्या कहते हो कि मैं हर महीने सेव कर रहा हूं, सेव करके एफडी में इन्वेस्ट कर रहा हूं, तो एफडी से मैच्योरिटी क्या आएगी चेक कर लें भाई। अल्टीमेटली आपके बच्चों का भविष्य, आपका अपना रिटायरमेंट, अगर आपकी उम्र 25 साल है, अगर आपकी उम्र 40 है या आपकी उम्र 60 है, हर कंडीशन में ये ऐसा प्रोडक्ट है जो हर फैमिली के अंदर है। हर फैमिली इस पे यकीन करती है, State Bank of India FD के तौर पे, but ultimately you are an investor. और आपको क्या मिलता है इसके अंदर, पहले इसको जानते हैं डिटेल में। सो, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो मैं Viplav Majumdar, 17 सालों में 15,000 फैमिलीज की फाइनेंशियल प्लानिंग के बाद I started this Plan Your World training academy private limited, ताकि हर फैमिली अपने आप में अपना फाइनेंशियल एडवाइजर बन सके। आज की डेट में हम सिर्फ और सिर्फ ट्रेनिंग करते हैं आपके लिए, और हमारे सेशंस चलते हैं ट्यूसडे से लेकर थर्सडे तक। मात्र 299 से आप मनी आईक्यू क्लास में पढ़ सकते हैं। शाम को 7:30 बजे से 3 दिन की क्लास होती है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और आपके पास वक्त कम हो तो आप रिकॉर्डेड सेशन भी देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दिया हुआ है। अब बात आती है कि आप इन्वेस्टमेंट्स करते क्यों हो। आप जब सबसे पहली बार इन्वेस्ट करते हैं, मान लीजिए आपने 5 लाख रुपया इन्वेस्ट करना है, वाई विल यू इन्वेस्ट? कुछ तो रीजन होगा। आपने सेविंग कर ली, सेविंग करके पूरी ईमानदारी से सेविंग की, आप दिवाली गई, आपने एज ए फादर आपने पक्का कोई ना कोई अपना कॉम्प्रोमाइज किया होगा, आपने अपनी कोई इच्छा दबाई होगी और इस इन्वेस्टमेंट्स को किए होंगे। भले आपने नया मोबाइल ना लिया हो, भले कोई और दूसरा कॉम्प्रोमाइज किया हो। सो, अगर आपके पास 5 लाख रुपए हैं, वाई विल यू इन्वेस्ट? आप कहोगे विप्लव इसमें नया क्या है, I am going to invest for better return, मुझे ज्यादा रिटर्न मिल जाए। तो हम उसको देख लेते हैं क्या करते हैं। So what do we need? मान लेते हैं कि आज की डेट में आपके पास 5 लाख रुपया है और इससे 3 सेव आते हैं।
सो, तीन सेब अगर आपके पास आते हैं और आपको रिटर्न के रूप में चाहिए तो आपके दिमाग में क्या आता है, जब मुझे मैच्योरिटी मिले तो तीन के बदले मुझे ज़्यादा सेब मिल जाए, मेरे पास छः सेब हो जाएं, दस सेब हो जाएं, बहुत सारे सेब हों, सो ताकि मैं अपनी परचेजिंग पावर को बढ़ा सकूं। अगर मान लीजिए आपसे मैं ये कहूं कि आपने जो इन्वेस्टमेंट किया, अगर आपको कोई भी एफडी से बोले कि आप तीन सेब के पैसे लगाओ और पंद्रह साल बाद ढाई सेब ले आओ, तो शायद आप ये इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी नहीं करेंगे। लेकिन जब हमें ये बात बताया जाता है कि पांच लाख रुपए लगाओ और आपको पंद्रह साल के बाद you will get twelve lakhs rupees, तो हम हंस के इसके अंदर पैसा लगा देते हैं। क्यों? सही कहा ना? लेकिन सच्चाई यह है कि सिर्फ इस पैसे की महंगाई के साथ पावर बना के रखने के लिए, परचेजिंग पावर बना के रखने के लिए you need at least thirteen point seven lakhs. अब क्या हुआ, एक बहुत बड़ा सदमा हमारी लाइफ में। हमने क्या देखा कि सेविंग्स और करियर के दौरान जो इन्वेस्टमेंट से रिटर्न आएगा इसी से वेल्थ बनेगी। पंद्रह साल निकल गए, पंद्रह साल आपके जीवन में आपने क्यों इन्वेस्ट किया है मैं नहीं जानता। आगे देखते हैं हम इससे बच कैसे सकते हैं। क्या एफडी बुरी चीज है? बिल्कुल भी नहीं। लेकिन क्या एफडी बहुत अच्छी चीज है? हो सकता है अच्छाई और बुराई के बीच में कुछ बैलेंस बनाने की जरूरत है। सो वो हम लोग देखते हैं, क्योंकि सोच समझ के ही आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा किसी भी एफडी में क्या होना चाहिए। सो सबसे पहले देखते हैं एक फॉर्मूला। देखिए, कोई भी इन्वेस्टमेंट हो, आपको ध्यान में रखना है कि महंगाई को आप कंसीडर करें। अगर नहीं किया क्या फायदा होगा? आपने तीन सेब के पैसे जमा कराए, बीस साल बाद ढाई सेब या दो सेब के पैसे ला रहे हैं। ऐसे ऐसे प्लान है जो तीन बीस, ऐसे ऐसे प्लान है जो तीस साल के बाद सौ रुपए के बीस रुपए बना देते हैं। सो ये भी इंडिया में है प्लान्स और लोग खरीदते हैं, बहुत पॉपुलर प्लान्स है। सो आपको अपना एडवाइजर खुद ही बनना पड़ता है, पढ़ना खुद ही पड़ेगा। सो यहां पे क्या एग्जाम्पल लिया हमने, Mister Shah got the return of seven percent on rupees hundred from fixed deposit and inflation is seven percent. कितना रियल रिटर्न बना? सो, देख लेते हैं हम लोग, आपके सामने है total amount at year end एक सौ सात, inflation के साथ कितनी वैल्यू चाहिए थी। सो याद रखिए सौ रुपए आज का है, अगर महंगाई सात परसेंट है तो अगले साल आपको एक सौ सात चाहिए। It's a no brainer, no brainer. दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं, रटने की जरूरत ही नहीं। सिंपल, आज सौ रुपए है, आपका अगर ये आज सौ रुपए का माउस है तो अगले साल 107 का है। मैं आपसे कहूं कि आपको मैं सौ रुपए का नोट देता हूं और ये आज की डेट में सौ रुपए का आता है। आप इस नोट को अगले साल तक रखिए अपने पॉकेट में, आप इन्वेस्ट मत करिए और अगले साल ये माउस खरीद के दे दीजिए। आप कहोगे ये महंगा हो जाएगा। मेरा दूसरा सवाल होगा कितना हो जाएगा? आप कहेंगे एक सौ दस रुपए, एक सौ सात रुपए। सो अगर 107 है और आप ये चैलेंज लेने को नहीं तैयार हैं सौ रुपए के नोट के साथ, जब बैंक वाले बोलते हैं कि आपको सात परसेंट मिलेगा, कैसे मान सकते हैं? वेल्थ, कितनी वेल्थ बनी? Zero. Here the wealth is zero. अगर सात परसेंट का रिटर्न आया है तो ये जीरो की वेल्थ है। अब आगे देखते हैं क्या इतनी ही सच्चाई है? नहीं, इसके आगे भी कुछ सच्चाई है, वो क्या है? इसके आगे भी कुछ सच्चाई है, वो क्या होगा उसको देख लेते हैं। What is the tax treatment? भाई inflation तो कहीं पे अकाउंट फॉर होता नहीं है। सो, आपके लिए एक सबसे बड़ा पॉइंट क्या आता है? टैक्स। कितना टैक्स इसके ऊपर लगेगा? सो, आपका income tax slab, income tax का आपका स्लैब जो भी होगा उसके अकॉर्डिंग आपसे टैक्स ले लिया जाएगा। So if you are in the tax bracket of thirty percent, twenty percent और टेन परसेंट, इसका मतलब क्या हुआ? अगर तीस परसेंट के ब्रैकेट में तो सात में से तीस परसेंट चला जाएगा, बीस परसेंट के ब्रैकेट में है तो बीस परसेंट चला जाएगा सात में से, दस पे है तो दस परसेंट चला जाएगा। इसका इफेक्ट क्या है? आपको ये टैक्स देना है और क्या असर पड़ेगा, सेम एग्जांपल में ले लेता हूं। बीस परसेंट का टैक्स है, यहां पे हमने जो एग्जांपल लिया, एक सौ सात रुपए आए, सात में से बीस परसेंट चले गए हमारे, फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट का रिटर्न बना, टोटल में हो गया नुकसान। कितने का नुकसान हो गया? वन पॉइंट फोर रुपीज का नुकसान हो गया, minus one point three zero eight percent. आप कहोगे ये कुछ गलत लग रहा है, नहीं, क्यों? एक साल के बाद याद दिलाता हूं वापस से, हमेशा याद रखिएगा, आपकी वैल्यू ऑफ कैपिटल सौ रुपए थी, मान लीजिए एक जनवरी दो हज़ार तेईस को सौ रुपए की वैल्यू थी, तो एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को इसकी वैल्यू है एक सौ सात रुपए। इसका यूज कहां करते हैं? जब कोई इन्वेस्टमेंट प्रपोजल आप इवैल्यूएट करते हैं, at that time you use it. इसका और कहीं यूज नहीं है, कहीं बुक्स में इसका यूज नहीं होना है। लेकिन जब आप किसी भी प्रपोजल को इवैल्यूएट करते हैं, कोई एडवाइजर लेके आता है, बैंकर लेके आता है, कोई एजेंट लेके आता है, चेक this. आपको इंश्योरेंस लेना है, चेक करिए, आपको एफडी लेनी है, चेक करिए, कोई भी बॉन्ड लेना है, चेक करिए। सो इसको चेक करना चाहिए आपको खुद। मैंने इसके लिए कैलकुलेटर बनाया हुआ है ऑलरेडी, सो मैं उसको दिखाता हूं आपको कि how does it work. हम live session में जो लोग आते हैं उनको हम ये कैलकुलेटर देते भी हैं। live session में जो लोग आते हैं उनको ये कैलकुलेटर मिलता भी है।
सो, इसमें हम लोग किस तरीके इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट हम चेक कर सकते हैं। हमने एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट लिया और हमने मान लिया कि हमने 20 साल के लिए इस इन्वेस्टमेंट को किया है और रिटर्न जो है वो एनुअल मोड पे लिया हमने और सेवन परसेंट का रिटर्न हमने लिया। टैक्स रेट अगर आपको पता है अपना, सो जनरली थर्टी परसेंट, सो थर्टी परसेंट का टैक्स रेट अगर है तो ये दिखाता क्या है आपको? ये दिखाता है कि एक लाख जमा किया आपने, सात परसेंट के साथ आपका जो कैपिटल की वैल्यू होनी चाहिए, मतलब अगर एक लाख का माउस है तो 20 साल के बाद इस माउस की कीमत होगी तीन लाख छियासी हजार नौ सौ अड़सठ। अब बात आती है आपका टैक्स। जब आपने थर्टी परसेंट का टैक्स दे दिया, आपको कितने रुपए मिले? आपको मिल रहे हैं खाली तीन लाख रुपए। मतलब मैंने 20 साल के लिए अपना इन्वेस्टमेंट रखा, उसके बाद हमें नुकसान हुआ। आपने बेटे के लिए, बेटी के लिए एफडी की, क्या मिला? टैक्स देने के बाद क्या वेल्थ बढ़ेगी? वेल्थ नहीं बढ़ेगी। So it's a biggest wealth killer. इसकी बात कर लूं, मैं जल्दी ही पीएफ के ऊपर एक बनाने वाला हूं वीडियो, पीपीएफ पे बनाने वाला हूं। सो ये सारे वेल्थ किलर्स में आते हैं और आपको पहले से पहचानना पड़ेगा। आप कहेंगे म्यूचुअल फंड में रिस्क है, रिस्क ये वाला रिस्क ज़्यादा बड़ा है, वो रिस्क ज़्यादा बड़ा है। इसके ऊपर भी वीडियो अलग से बनाऊंगा कि कौन सा रिस्क ज़्यादा बड़ा है, कि हमने पैसे जमा किए और पैसे ही नहीं बने। आपको तो पैसा बनाना था जीवन में। सो, कितना नुकसान हुआ? बाईस परसेंट का नुकसान हुआ। मतलब अगर एक लाख रुपए आपने जमा किए हैं तो आप लेके आ रहे हैं अठहत्तर हजार रुपए वापस बीस साल के बाद। तो क्या इसका कोई यूज ही नहीं है? इस एफडी का कोई यूज हो सकता है क्या? यस, हो सकता है। आपकी एफडी सबसे ज्यादा आपको क्या देती है? That is liquidity. आप कहोगे एफडी में सेफ्टी है, मैं भी कहता हूं एफडी में सेफ्टी है, बट अब मेरा एक सवाल है आपसे, आपके पर्स में आप पैसा लेके चलते हो, ठीक है, कितना पैसा आपको पर्स में चाहिए? मैं कहता हूं दो दिन का, दस दिन का, एक महीने का, एक साल का। आप कहेंगे पागल हो गए हो क्या, दस दिन का पैसा है मान लीजिए, ठीक है, आप बैंक में भी रखते हैं, घर पे भी रखते हैं। एफडी में सेंस ऑफ सिक्योरिटी के लिए कितना पैसा आपको चाहिए? जितना चाहिए उतना रख लीजिए, उसके बाद का पैसा एफडी में क्यों? आप सीनियर सिटीजन हैं, आप वर्किंग हैं, आपका इमरजेंसी का पैसा है, उसको रख लीजिए। क्योंकि जब मैं सेफ्टी की बात करता हूं तो safety is just a perception.
मैंने अगर अपनी रियल सेंस में वैल्यू खो दिया तो मुझे मिला क्या? उसी सेविंग से तो आपको अपनी वेल्थ बनानी थी। सो, किसी की भी बात करूं, आप अपनी लाइफ का पूरा प्रोफाइलिंग करिए। आपकी अगर एज 40 से प्लस है तो इट्स अलार्मिंग, बिकॉज इंडिया में 99% लोगों का अगर मिडिल क्लास से हैं और अगर आप इनमें इन्वेस्ट करते हैं, रिटायरमेंट इज नियरली इम्पॉसिबल, क्योंकि अप्रोच ही गलत है और एक भी प्रोडक्ट इंडिया में नहीं है जो रिटायरमेंट करा सके। सो, अगर आप वाकई में जागरूक हैं और सेविंग करते हैं तो 50% एफर्ट आपके पूरे हो गए। अपना पैसा खुद मैनेज करना शुरू करिए, वरना बैंकर, एडवाइजर, एजेंट्स अपने लिए इन्वेस्ट करवाएंगे। और इसीलिए मैंने Planyourworld training academy start की, ताकि आप सब बन सकें अपने एडवाइजर। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप रिकॉर्डेड वीडियो देखना चाहें रिकॉर्डेड ले लें, आप लाइव में जाना चाहें लाइव में जा सकते हैं, और दूसरी वीडियोस देखने हो तो एंड कार्ड में दूसरी वीडियो भी आपको मिल जाएगी। To join the session link is in the description.
The information shared in this video is sourced from various internet outlets. All references are listed in the video description for detailed exploration. However, it is crucial to recognize that the content is designed for educational and informational purposes only. The channel cannot be held accountable for the accuracy, completeness, or validity of the information provided. This video is intended solely for educational purposes and should not be considered professional advice or a commitment of any kind. The channel disclaims responsibility for any errors, misunderstandings, or potentially misleading information. The content falls under the principles of fair use, as defined by Section 107 of the Copyright Act, 1957, allowing use for analysis, commentary, news reporting, teaching, scholarship, and research. The information in this video is derived from material available for download from the respective company's website. Our intention is not to harm or damage the reputation of any organization. This video, falling under EDSA, educational, documentary, scientific, and artistic content, aims to educate and inform viewers about financial planning. The primary goal of this video is to offer a clearer understanding of financial planning basics to a general audience, widely available on the internet and other sources. Viewers must remember that their personal situations are unique. It is highly recommended to seek guidance from experts before making any financial decisions. For concerns or questions about the video's content, viewers are encouraged to contact us using the information available in the channel's About section. Viewers are reminded that the viewpoints, opinions, and information in this video are not a substitute for professional advice. We encourage critical and careful consideration and suggest consulting experts if any doubts arise.